इस वीडियो में हम ethos limited company के IPO की complete analysis करेंगे जिसमें हम company के product and services company के financial IPO details और मेरा क्या opinion इस IPO को लेकर इन सब बातों पर चर्चा करेंगे मेरा नाम है शुभान स्चोरस या तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दिखे अगर अभी तक आपने हमारे टेलिग्राम चैनल को subscribe नहीं किया है तो link आपको description में मिल जाएगा जल्दी से जाकर आप subscribe कर सकते हैं चलिए सबसे पहले company के product and services के बारे में समझ जाते हैं कि company किस field से related है अब दिखे देखा जाए तो ये जो company हैं इंडिया की largest luxury and premium watch retailer company है और दिखे अगर बात करें कि ये अपना माल कहां पर बेचते हैं तो इन्होंने कई सारे माध्यम बनाय हुए हैं जैसे कि अपनी website पर बे अपरेट्स on an omnichannel model and allows customer to order product either offline और online यानिकी online और offline जैसे भी आप चाहें इनके product को order कर सकते हैं है the flexibility of buying product at one store and returning at another यानिकी अगर आप माल लिजीए कि दिली में रहते हैं आपने इनके store से watch खरी दी और आप फिर उसके बाद मुंबई में सिफ्ट हो गए हैं और आप की product में कोई दिक्कत आती है या फिर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप मुंबई में इन्हीं के store पर चाहिए और आप चेंज कर सकते हैं तो यह flexibility इन्होंने provide कर रखी है और आगे आपर बताया गया है कि browsing product and placing order online with doorstep delivery यानि कि आप offline भी अगर order करते हैं तब भी आपके घर में delivery इनके product की हो जाएगी तो overall कहा जाए तो यह luxury and premium watch वनाने वाली company हैं जो कि कई सारी facility आपको provide करती है अब देखे बात करें यहाँ पर computer strength की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं access to a large ways of luxury customer deep understanding of digital and omni channel commerce and next है leadership position in attractive luxury watch market and next है experienced and committed management team with a proven track record अब देखे बात करते हैं financial की financial सबसे जड़ादा जरूरी होता है और सबसे पहले आता है asset value asset value अगर देखी जाए तो 2019 मार्च में 36,892 million के आसपास रही थी वहीं 31 मार्च 2020 को 42,195 million के आसपास रही यानिकी बढ़ती भी नजराई वहीं मार्च 2021 में अगर बात करें तो इसमे अगर देखा जाए तो 49,399 million के आसपास इनकी asset value होते भी नजरा रही है यानिकि अगर देखा जाए तो asset value ठीक ठाक है कुछ जादा खास भी नहीं है और कुछ जादा खराब भी नहीं है नेक्स अगर बात करी जाए total revenue की तो revenue अगर देखें 31 मार्च 2019 को 44,509 million के आसपास र रहा था लेकिन 2021 मार्च में देखा जाए तो revenue काफी जदा खड़ता हुआ नजराया 40,314 million के आसपास रह गया और 31 दिसम्बर 2021 तक यानि मातर 3 quarter में देखा जाए तो पिछले साल के मुकाबले तो यह जादा है 42,934 million का है हो सकता है कि यहां पर यह और भी जादा आगे निक profit after tax की तो यहां पर मार्च 2019 में इनका profit 988 million का था वहीं कमपनी 2020 में loss में जाती भी नजराया और माइनस 133 million का इनको जो है loss होता हुआ नजराया वहीं बात करें मार्च 2021 की तो यहां पर 578 million के आसपास इनका profit रहा वहीं दिसम्बर 2021 की बात करें यानि 3 quarter में तो 1598 million का company profit करती भी नजर आ रही है थोड़ा सा यहां पर चौकने वाली बात है कि यहां पर आप देखें revenue यहां पर सबसे ज़्यादा है 31 March 2020 को revenue 46100 है जो की चार साल में इन चार साल में अगर देखे जाए तो सबसे ज़्यादा है लेकिन इसी साल में company loss में गई है आप देख सकते हैं यहां यहां पर company जो है profit काफी ज़्यादा company हुआ है मतलब profit आप देख सकते हैं तीन गुना बढ़ गया है तो यह थोड़ा सा समझ में ना आने वाली बात है और इसी से मैं थोड़ा आसर चकेत हूं आपको क्या लगता है comment box में लिकर जरूर बताएं अगर यहां पर IPO detail की बात करे है 17 shares एक lot में रहेंगे retail category के हिस्से की बात करें तो 35% का reservation आपको यहां पर मिलेगा size की बात करें IPO size तो 472 करोड के आसपास है जिसमें से fresh issue 375 करोड और offer for sale करीब 97 करोड के आसपास होने वाला है book build issue रहेगा BSE NSE दोनों में ही IPO list होता हुआ नजर आएगा अब देखें यहां रीपेमेंट और प्रीपेमेंट इन फॉल और इन पार्ट ओफ और सटेंग और आवर कंपनी नेक्स्ट है funding वरकिंग कैपिटल रेक्वार्मेंट नेक्स्ट है financing the capital expenditure for establishing new stores यानि कि यह नई दुकान है नई stores अपने खोलने चाहते हैं next is financing the renovation of certain existing stores यानि कि जो इनके पुराने stores हैं उनको renew कराना चाहते हैं उनका renovation कराना चाहते नेक्स्ट है general corporate purpose तो यह कारण है इन उन बताए हैं जिसके करान यह अपना IPO लेकर आए हुए हैं अब दिखेंगे बात करते हैं time table की तो जैसे की पता है आपको 18-20 माई के बीच यह open होने वाला है allotment की बात करें तो 25 माई को इसका allotment आएगा refund की बात करें तो अगर आपको allotment नहीं मिला है तो 26 माई के दिन इसका allotment आजाएगा अगर आपको शेर्स मिल चुके हैं अलॉट हो चुका है तो 27 माई को डिमेट काउंट में आ जाएंगे लिस्टिंग की बात करें तो 30 माई के दिन यह आई-पयो मार्केट में लिस्ट होता हुआ नजर आएगा अब दिखिए बात करें यहां पर लॉट साइज की तो लॉट यहां पर एक लॉट आप रिटेल में मिनिमाम एप्लाई कर सकते हैं 17 शेर्स वो करीब 81 दिसमलोज 01 परसेंट थी कंपनी के अंदर लेकिन यह आई-पयो आने के बाद जो प्रमोटर की होलने है करीब 61 परसेंट के आसपास बचेगी इसका मतलब है करीब-करीब 20 परसेंट यह डाइलोट कर रहे हैं और 20 परसेंट का जो इनको वेल्यू है वो करीब-कर 22-23 करोड की यह टोटल कंपनी होती भी नज़र आ रही है यहां से आप वैल्यूएशन फाइंड आउट कर सकते हैं इसलिए मैं आपको बताया अब देखिए यहां पर सारी चीजह हमने समझ गए कि कंपनी क्या है क्यों है कैसे करती है काम कंपनी के फैनेशल कैसे हैं आई- जादा अच्छे नहीं है और बहुत जादा खराब भी नहीं है एक दम मलब थोड़ा से ठीक ठाग लेबल बाले फैनेशल हैं और उस लिहाज से अगर देखा जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि यह आई-पयो जादा कुछ लिस्टिंग हैं जैसे डबल ट्रपल यह तो नही देने वाला है प्रीमियम भी इसका अपडेट नहीं हुआ है और मुझे थोड़ा सा महेंगा लग रहा है परसनली अगर देखा जाए तो इसका प्राइसमें थोड़ा सा महेंगा लग रहा है और उस लिहाज से मैं आपको यहीं बोलूँगा कि अगर आप रिस्की निवेश इसका असर देखने को मिलेगा तो मेरा मानना है कि जो यहाँ पर रिस्की निवेशक हैं वह एपलाई करें बांकि सिफ निवेशक यहां से बिल्कुल दूर रहें आपको यहां पर एपलाई नहीं करना चाहिए मेरा परसनल ओपीनियन है और यह शुरुआती जो मुझे समझ निगेटिव वह मैं आपको अपडेट देता रहूँगा तो अगर आप जो भी होगा अपन डिसकस करते रहेंगे बट अभी का जो डिसीजन है वह यही है कि इस आई प्यों में रिस्की निवेशकों को एपलाई करना चाहिए ज्यादा लिस्टिंग है जैसे 50% भी अगर ल लिस्टिंग इन के लिए तो अभी यही है पांकी अपडेट आपको मिलती रहेंगे आई थिंक वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर करने चैनल पढ़ने है तो सब्सक्राइब जरूर करने धन्रवाद